दोस्तों अगर आप भी अपने वीडियो के लिए नॉन Copyright Music को यूज़ करते हैं तो आपके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको इस वीडियो को पूरा देखना चाहिए क्योंकि बात ही ऐसी है। दरअसल दोस्तों हो क्या रहा है, कुछ दिनों से मैं जो Crock Pot Music है उसको अपने वीडियो के बैकग्राउंड में यूज़ कर रहा हूँ, यानी कि Background Music मैं क्रॉकपॉट को यूज़ कर रहा था और लगभग अपने वीडियो में 75% वीडियोज़ में मैंने Crock Pot Music को यूज़ किया है। अब हो क्या रहा है कि मैंने Music तो यूज़ कर लिया एंड इसके बाद क्या हुआ कि जब मैं अब उन वीडियो को प्ले करता हूँ और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखता हूँ तो उनकी डिटेल शो हो रही है कि भाई Crock Pot Music है, ऑनर की डिटेल कहाँ से डाउनलोड करें, ये चीज़ें शो हो रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है मेरे चैनल पर Copyright Claim हो इस सॉन्ग से रिलेटेड, क्योंकि ऐसा तभी होता है जब आपके चैनल पर Copyright Claim हो किसी सॉन्ग के रिगार्डिंग। तो इस तरीके से मुझे डिटेल्स शो हो रही हैं, आप यहाँ पे देख भी सकते हो। ये मेरा चैनल का जो वीडियो है, इसके नीचे देख सकते हो कि Crock Pot Music की जो डिटेल है वो यहाँ पे शो हो रही है, जबकि ये Music नॉन कॉपीराइटेड है, यानी कि आप इस Music को यूज़ कर सकते हो, आपके वीडियो में कोई भी Copyright Claim नहीं आएगा। काफ़ी काफ़ी बड़े बड़े क्रिएटर भी ये कहते हैं कि इस Music को आप यूज़ कर लो तो कोई भी आपके जो Copyright Claim है वो आपको नहीं देगा और ना ही आएगा। हालांकि हमें क्रेडिट देना होता है सॉन्ग को, लेकिन मैंने अपने किसी भी वीडियो में क्रेडिट नहीं दिया था और इस तरीके से मुझे मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है Copyright Claim हो। हालांकि जब मैंने अपने चैनल के पैनल पर चेक किया तो वहाँ पर कोई भी Copyright Claim मुझे नहीं मिली है और इस तरीके से जो चीज़ें हैं वो शो हो रही हैं। तो मैं कंफ्यूज हो गया, भाई ये क्यों हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है। और फिर मैंने यूट्यूब पर भी देखा कि कोई वीडियो हो सकता है बना हो, लेकिन उस पर कोई भी वीडियो बना नहीं था कि भाई Copyright Claim जो Crock Pot Music है, Background Music है, उसके ऊपर कोई भी कुछ मतलब नहीं था। और मैंने रिसर्च भी करा, फिर मुझे ये मालूम चला कि हो सकता है ये यूट्यूब का अपडेट हो। मैं अपनी बात बता रहा हूँ, ऐसा क्लियर नहीं है कि हो सकता है कि यूट्यूब की अपडेट हो कोई, कि पहले क्या होता था कि जो बड़े-बड़े क्रिएटर होते थे उनके वीडियो में जो Background Music होता था तो हम क्या करते थे कि हमें भी ये लगता था कि भाई वो कौन सा Background Music यूज़ कर रहा है, तो हमें भी उस Background Music के बारे में जानना होता था और हम भी अपने वीडियो में उसको यूज़ कर पाएँ। तो उसके लिए क्या करना पड़ता था, हमें कमेंट करो या फिर मैसेज करो कि भाई ये कौन सा Music आपने यूज़ किया है, हमें भी मतलब बता दो तो हम भी यूज़ कर लें अपने Background Music में, हम भी यूज़ कर लें अपने वीडियो के बैकग्राउंड में। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अब हो सकता है यूट्यूब ने अपडेट निकाला हो ऐसा कि भाई हो सकता है यूट्यूब ने ऐसा अपडेट निकाला हो कि अगर कोई भी क्रिएटर Background Music को यूज़ करता है, चाहे वो कॉपीराइटेड हो चाहे नॉन कॉपीराइटेड हो, वहाँ पर उस Music की डिटेल आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शो होगी। और उससे क्या होगा कि जो नए क्रिएटर आएंगे जिनको ये इच्छा होगी भाई मुझे भी ये Background Music यूज़ करना है, तो आप वहाँ से उसकी डिटेल देख सकते हो एंड इसके बाद आप उस Music को डाउनलोड करके अपने वीडियो वगैरह में यूज़ कर सकते हो। ये मेरा ओपिनियन है, मेरा मतलब मेरी रिसर्च है, ऐसा हंड्रेड परसेंट नहीं है कि ऐसा ही होगा। आप लोग देखना क्या कुछ है। मुझे तो कुछ यूट्यूब पे भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, किसी भी बड़े क्रिएटर से, किसी भी बड़े क्रिएटर ने ये चीज़ नहीं बताई है। तो मैं देख रहा हूँ कि मेरे काफ़ी सारे वीडियोस में जो है इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो शो हो रही हैं। सो गाइस आप लोग देखना कि क्या है और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि इस तरीके से क्यों हो रहा है। कहीं ये तो नहीं कि भाई Copyright Claim हो और जब मेरा चैनल मोनेटाइज हो इसके बाद जो है मुझे Copyright Claim दिखनी स्टार्ट हो जाए। तो इसीलिए मैंने सोचा कि आखिर है क्या, इसके ऊपर रिसर्च की जाए और आप लोग को भी बताया जाए अगर आप भी इस तरीके के Music यूज़ करते हो। मैं काफ़ी सारे चैनल्स को देखा हूँ इस तरीके के Music की यूज़ करते हैं। Crock Pot Music काफ़ी सारे लोग यूज़ करते हैं और मैंने भी Crock Pot Music ही यूज़ किया है इसमें, जो कि वो कहीं पर भी मतलब कोई भी क्रेडिट वगैरह नहीं देते हैं, लेकिन तब भी उनके चैनल पर कुछ भी चीज़ें नहीं होती है, क्लेम वगैरह नहीं आती है। लेकिन यहाँ पर मैं अपनी वीडियो में देख रहा हूँ तो जो Crock Pot Music की डिटेल है वो मुझे डिस्क्रिप्शन में शो हो रही है। तो इससे मुझे ये लगता है कि हो सकता है Copyright Claim कंपनी वालों ने दे दिया हो, क्रॉकपॉट वालों ने। तो इस तरीके से मैंने देखा और काफ़ी सारे वीडियोस में मेरे जो डिटेल है वो शो हो रही हैं और कुछ वीडियो में Crock Pot Music डिटेल शो नहीं हो रही। मैंने काफ़ी सारे वीडियोज़ में इसका यूज़ किया है इस Background Music का, लेकिन उनमें से कुछ में ये डिटेल शो हो रही है, कुछ में डिटेल नहीं शो हो रही है। तो इस तरीके का इशू यूट्यूब पर आ रहा है और आप भी अगर इस तरीके के Music को यूज़ करते हैं तो मैं तो कहूँगा कि आप Background Music यूज़ ही मत करो, बिना Background Music के ही वीडियो बनाओ। जैसा कि मैंने अब स्टार्ट कर दिया, मैंने अब मैं अब Background Music को यूज़ नहीं कर रहा हूँ इस टाइम पर और इस तरीके से मैं वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि यूट्यूब में रोज़ नए नए आप देख ही रहो अपडेट आ रहे हैं, कोई कुछ अपडेट, कोई कुछ अपडेट, डेली डेली नए नए अपडेट यूट्यूब निकाल रहा है। और ऐसे में ये ना हो कि हमारा चैनल कहीं डिलीट हो जाए या फिर कुछ चीज़ें ऐसी ख़राब हो जाए जिससे कि हमारा जो मोनेटाइजेशन है वो इनेबल ही ना हो, इतनी इतनी मेहनत करने के बाद भी कोई भी इसका फल हमें ना मिले। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ गया होगा और आप इस वीडियो को उन क्रिएटर के पास भी शेयर करना जो कि अभी नहीं जानते हैं, ताकि उनको भी चीज़ें मालूम चल सकें। और आपको अगर कुछ पता चलता है तो आप मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट करके बताना, ताकि मैं भी जान पाऊँ कि आखिर ये चीज़ हो क्या रही है। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि आपको इस तरीके की लेटेस्ट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आगे भी देखने को मिलती रहे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.